नमस्कार, बीच बहस कार्यक्रम में हमारे सभी दर्शकों का स्वागत है। एक देश एक राशन कार्ड, इस योजना का उद्देश्य क्या है और सरकार ने इसको लागू जब किया तब देश के अंदर लॉकडाउन चल रहा था। इसी सब के बारे में बातचीत करने के लिए इस योजना का उद्देश्य, इससे किन लोगों को लाभ मिलेगा और क्या है ये एक देश एक राशन कार्ड, इन सभी विषयों के बारे में जानकारी के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं खाद्य सचिव नवीन जैन जी। नवीन जी, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.
हम सबसे पहले जानना चाहेंगे हमारे दर्शक कि ये वन नेशन वन राशन कार्ड क्या है, ये योजना और इसका उद्देश्य क्या है?
जी, जैसा कि आप जानते हैं कि देश के मैक्सिमम लोगों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करने के लिए भारत सरकार के माध्यम से राज्य सरकारों द्वारा जो परिवार हैं उनकी जो एनएफएसए योजना है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, उसमें गणना की जाती है और उस गणना के बाद उनको हर महीने जो खाद्यान्न है वो उपलब्ध कराए जाते हैं। राजस्थान राज्य में गेहूं खाद्यान्न के रूप में उपलब्ध कराया जाता है। अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग खाद्यान्न उपलब्ध कराए जाते हैं, लेकिन हमारे राजस्थान में गेहूं हर महीने उपलब्ध कराया जाता है।
जी।
जो एनएफएसए परिवारों की जो संख्या भारत सरकार की सीलिंग के द्वारा निर्धारित है, वो हमारे यहाँ पर चार करोड़ छियालीस लाख से ज़्यादा लाभार्थी हैं, जिनको कि हम हर महीने एनएफएसए का गेहूं उपलब्ध कराते हैं।
जी।
तो जब ये योजना 2013 में शुरू की गई तो 2013 में ये योजना में बहुत अच्छा कार्य तब से लगातार राजस्थान में हो रहा है। और इस योजना के तहत भारत सरकार ने जून 2020 में ये डिसाइड किया कि अब काफ़ी समय इस योजना को हम चला रहे हैं, राज्य सरकारों को गेहूं उपलब्ध कराया जा रहा है और राज्य सरकार के खाद्य विभाग द्वारा इस गेहूं को डीलर्स के माध्यम से और जो पात्र परिवार हैं उन तक पहुंचाया जाता है, तो क्यों नहीं इसको एक आधार सीडिंग के साथ जोड़ दिया जाए। और आप जानते ही हैं कि जो आधार होता है वो एक यूनिक नंबर है। तो यूनिक नंबर से जोड़ने से सबसे बड़ा फ़ायदा जो हमारे सिस्टम को है वो तो ये है कि हमें ये ध्यान रहेगा कि आधार सीडिंग होने के बाद अगर उसमें कोई व्यक्ति डुप्लीकेट है या कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो अपात्र हैं या अन्य प्रकार की चीज़ें हैं, एक तरह से डाटा को करेक्ट करने का भी मैकेनिज्म रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात ये होगी कि अगर पात्र लोगों को ही हमें सही प्रकार से लाभ देना है तो कहीं ना कहीं अपात्र लोगों का भी उसमें आइडेंटिफिकेशन हो जाए। तो बिना किसी फिजिकल सर्वे के अगर हम लोग मात्र लोगों की आधार की सीडिंग कर देते हैं तो उससे वन नेशन वन राशन कार्ड की जो अवधारणा है वो साकार हो सकती है।
उसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा जो कंज्यूमर को मिलेगा वो ये मिलेगा कि आप जानते हैं कि राजस्थान के बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो अलग अलग राज्यों में जाके शिक्षा ग्रहण करते हैं, चाहे वो स्कूली शिक्षा हो, चाहे वो कॉलेज हो, चाहे वो इंजीनियरिंग या मेडिकल की हो। तो राजस्थान के विद्यार्थी जब बाहर जाएंगे तो उनको फ़ायदा रहेगा कि उनको अपने परिवार के अंदर जो उनका यूनिट के रूप में रजिस्ट्रेशन है राशन कार्ड का, वो चाहें तो उस राज्य में जाके उस उस राशन को पा सकते हैं।
तो एक तरह से कहना चाहें तो ये मोबाइल नंबर की तरह काम करेगा। जैसे हम जब दूसरे किसी प्रदेश में जाते हैं तो हमें अपना नंबर चेंज नहीं करना पड़ता, वही नंबर काम करता है। तो उसी तरह ये राशन कार्ड और ये यूनिक आईडी नंबर है इसका, काम करेगा।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो वन नेशन वन राशन card, यानी कि आपको उस राज्य में जाके दोबारा अप्लाई नहीं करना है।
बिल्कुल।
आपका राशन कार्ड जो बनेगा वो स्टेट का ना होके पूरे राष्ट्र का हो जाएगा, क्योंकि आपने आधार सीडिंग उसमें कर दी है। तो आपसे रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को देखना उस राज्य के लिए संभव हो जाएगा जहां पर आप गए हैं। इसी तरह से दूसरे राज्यों के विद्यार्थी भी यहाँ आ सकते हैं। लेकिन विद्यार्थी से ज़्यादा मैं कहना चाहूँगा कि जो राजस्थान के बहुत सारे लोग दूसरे राज्यों में जाके बिजनेस कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं या अन्य प्रकार के व्यवसायों में संलग्न हैं, बहुत बड़ी संख्या में मजदूर हैं।
भी काफी बड़ी संख्या में,
हमारे बहुत सारे जिलों से लगातार मजदूर जो है वो गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका में कार्य करते हैं। तो उनको भी ये फ़ायदा रहेगा कि जब वो राजस्थान में रहेंगे तो वो राजस्थान से अपनी गेहूं ले सकते हैं, और जब वो दूसरे राज्य में जाएंगे तो वहाँ पर भी वो इस तरह से अपना कार्य कर पाएंगे।
उनका चलता रहेगा।
जी, निर्बाध चलता रहेगा और ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज़ और औपचारिकताओं में उनका समय और श्रम भी खराब नहीं होगा। और एक पोर्टेबिलिटी, नेशनल पोर्टेबिलिटी मैं वर्ड यूज़ करूंगा कि वो उनको अवेलेबल हो जाएगी। इसीलिए ये योजना सभी के लिए विन विन सिचुएशन है। पात्र लोगों को छांटना भी हो जाएगा, विभाग को भी अपने डाटा करेक्ट करने का मौका मिल जाएगा, और सबसे बड़ी बात कि जो राशन कार्ड का जो लाभ है वो आपको पूरे देश में एक समान मिलेगा, चाहे आप आसाम में काम करते हो, चाहे आप कर्नाटका में जाते हो। और ऐसे ही दूसरे राज्यों से जो लोग हमारे राज्य में पढ़ने के लिए या व्यवसाय करने के लिए आएंगे वो भी इसका फायदा उठा पाएंगे।
जी। तो कोविड महामारी के दौरान इसका सबसे बड़ा आपको क्या फ़ायदा नज़र आया इस योजना का?
देखिए, हम लोग इस योजना का फ़ायदा लगातार उठा रहे हैं, क्योंकि राजस्थान सरकार ने लगातार भारत सरकार के ये योजना के ऊपर काम करते हुए इस कार्य को शुरू कर दिया था। और राजस्थान में मैं आपको बताऊं, अक्टूबर के अंत तक बहुत सारी आधार सीडिंग कर दी गई थी। लेकिन फिर ये महसूस किया गया कि भारत सरकार द्वारा पिचानवे परसेंट का टारगेट हमें दिया गया है कि सौ में से पिचानवे लोगों की आधार सीडिंग हो जानी चाहिए। उससे हम लोग थोड़े पीछे थे। तो नवंबर में जब मेरा मैंने इस पद पे कार्यभार ग्रहण किया तो मैंने शुरुआत की और एक विशेष अभियान हम लोगों ने चलाया और जिला रसद अधिकारियों, जिला कलेक्टरों, एसडीएम्स और अन्य विभागों के फील्ड लेवल के ऑफिसर्स की और कर्मचारियों की मदद से हमने लोगों को अप्रोच किया, लोगों को इसके फ़ायदे बताए कि इस प्रकार से यदि आधार जुड़ जाता है तो उनको ध्यान रहेगा कि उनके आधार के नाम से क्या क्या हो रहा है और उनको अन्य राज्यों में भी लाभ मिलेंगे। तो चूंकि राजस्थान की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इधर उधर जाके काम करना और पढ़ने का काम करती है, तो इसका इफेक्ट ये रहा कि पिछले पैंतालीस दिन में हम लोगों ने पचास लाख से ज़्यादा लाभार्थियों के नाम आधार सीडिंग से जोड़ दिए, तो इसका हमें फ़ायदा मिलेगा। दूसरा, जब हम ये लोग सीडिंग करने के लिए फील्ड में गए तो हमें इसका बहुत बड़ा लाभ ये मिला कि लगभग 22-23 लाख लोग हमें ऐसे मिले जिन्होंने सहर्ष ये मान लिया कि उनके परिवार में शादी हुई है तो बेटी अब उस घर में नहीं रह रही है। दूसरा, उनके परिवार में कोई मृत्यु हुई है किसी सदस्य की, और तीसरा उन्होंने माना कि उनका नाम शायद दो बार या तीन बार भी था, और इस प्रकार कुछ लोग माइग्रेट करके परमानेंट शिफ्ट कर गए हैं। तो इससे एक तरह का फ़ायदा ये रहा कि जो हमारा डेटा था जो सीलिंग से ज़्यादा चल रहा था भारत सरकार की, उसे हमें ठीक करने में जी ट्रांसपेरेंसी आई, डेफिनेटली आपने सही कहा, पारदर्शिता उससे आ गई, और इसका लाभ सीधा सीधा पात्र व्यक्ति को मिलता है, क्योंकि अपात्र या डबल नाम तो किसी के भी फायदे की चीज़ नहीं थे। तो ये कार्यक्रम लगातार हमारा जारी है और पिचानवे परसेंट की सीलिंग हमें जो है उम्मीद है कि भारत सरकार द्वारा जो 15 जनवरी 2021 निर्धारित की गई है, उससे पहले दिसंबर के अंतिम सप्ताह में ही राजस्थान अपना टारगेट पूरा करके और जो अपना क्लेम है वो भारत सरकार को सबमिट करने की स्थिति में आ जाएगा।
जी, कोई भी भूखा ना सोए, ये काफ़ी एक बड़ा उद्देश्य था हमारा। इसमें आपको क्या लगता है किस हद तक आपने सफलता प्राप्त करी है?
जी, माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने जब कोविड मार्च में इसका लॉकडाउन शुरू हुआ और हमारे राज्य सरकार ने ये समझ लिया था कि ये एक बहुत बड़ा चीज़ है और इसमें सबसे पहले उनको ये ध्यान आया कि अनेक परिवार ऐसे हैं जिनके पास अपने पालन पोषण के लिए बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हैं, ऐसे में खाद्यान्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो राज्य सरकार द्वारा कोई भूखा ना सोए अवधारणा पर जो काम शुरू किया गया, इस विभाग के तत्कालीन अधिकारियों और कर्मचारियों ने फील्ड में कलेक्टरों की मदद से, रसद अधिकारियों की मदद से, हमारे ईओ ईआई का जो पूरा दल है उनकी मदद से, और एनजीओ और भामाशाह, इन सब की मदद से इस प्रकार का एक सिस्टम बिल्ड किया जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि लगभग आठ महीने पुरानी बात हम कर रहे हैं, क्योंकि अप्रैल फर्स्ट वीक से ये भूखा ना सोए कंसेप्ट पे काम शुरू हुआ और आठ महीने से ज़्यादा बीतने पर भी आपने देखा होगा कि राजस्थान के किसी भी कोने से आपने इस प्रकार के समाचार नहीं सुने होंगे कि कहीं कोई परिवार दिक्कत में है या कोई कॉलोनी में ऐसे लोग पाए गए जिन बेचारों के पास खाना खाने के लिए गेहूं नहीं था। इवन सरकार द्वारा और कई प्रकार की चीज़ें भी कोविड के दौरान की गई हैं। मैं आपको उदाहरण के लिए बताऊं कि जो लोग एनएफएसए योजना में कवर थे उनको तो अपना रेगुलर गेहूं मिल ही रहा था, उनको एक्स्ट्रा गेहूं भी दिया गया। लगभग छः महीने तक उन लोगों को एक्स्ट्रा गेहूं भी उपलब्ध हुआ कि वो उस गेहूं की क्वांटिटी का इस्तेमाल कर सकें और उनको कोई भी चीज़ के लिए बाहर नहीं जाना पड़े। सरकार ने दाल और चने का भी इंतज़ाम एडिशनल किया।
जी, जी।
इसके अलावा कुछ परिवार ऐसे भी आए लोगों के सरकार के जहन में कि जिन लोगों का एनएफएसए में तो नाम नहीं है लेकिन वो ज़रूरतमंद थे, तो एक विशेष सर्वे करवाया गया और लगभग तीन पॉइंट उनसठ लाख ऐसे लाभार्थी पता लगे जिनको कि ये लाभ देना था। इसके अलावा फिर एक सर्वे फिर कराया गया थोड़े दिनों बाद जिसमें वो लोग शामिल थे जो कि अपने अपने काम वाले राज्यों को छोड़कर अपनी जड़ों तक वापस लौटे थे। इसमें बहुत सारे जो है माइग्रेंट भी थे जो कि विभिन्न जिलों में रहते थे, उनको भी सरकार ने इस योजना में शामिल करके गेहूं 10 किलो गेहूं प्रति व्यक्ति और 2 किलो चना प्रति व्यक्ति देने का काम किया।
जी। जी, बिल जी। जी। जी।
जी।
यहाँ मैं यही पूछना चाहूँगी, इस पद से वर्तमान जिस पद पर हैं आप, उससे पहले आपने राजस्थान रोडवेज़ में भी काफ़ी अच्छा काम किया है।
जी।
तो उस लॉकडाउन के दौरान काफ़ी हद तक जो है मज़दूरों, प्रवासी जो मज़दूर थे, उनके लिए आपने किस तरह के नवाचार किए, कैसे उनको अपने स्थान पे पहुँचाया और किस तरह मदद की उनकी?
जी। देखिए, मार्च में जब अचानक से लॉकडाउन की स्थिति बन गई थी तो हम में से ज़्यादातर लोगों को ये आइडिया नहीं था कि ये कितने दिन चलेगा।
जी। जी। जी, बिल्कुल।
लेकिन जैसे ही समाचार पत्रों में मीडिया के माध्यम से लोगों को पता चला कि अब बहुत दिनों तक ये स्थिति रह सकती है, तो लोगों ने अपने अपने गांव की तरफ लौटना शुरू किया।
जी। जी।
और जैसा कि आप जानते हैं कि अचानक से मीडिया में इस तरह की खबरें आनी शुरू हो गई कि मज़दूर लोग या उनके परिवार और उनके बच्चे पैदल ही चल पड़े हैं, क्योंकि जी जी कि परिवहन के साधन बंद हो गए, रेल बंद हो गई और बसें बंद हो गई, तो वो कैसे क्या करें, और इस तरह की दयनीय स्थिति दिखाती हुई तस्वीरें आनी शुरू हुई।
जी, काफ़ी ऐसी खबरें सुनने को मिलती थी, बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
तो राज्य की संवेदनशील सरकार ने तुरंत रोडवेज को ये काम दिया कि आप जहां कहीं भी राज्य में पैदल प्रवासी चल रहे हैं, बसों को लगाकर उनके उनके जिलों तक पहुंचाएं।
जी। हुँ, हुँ। जी। जी।
अगर वो बाहर के राज्यों के लोग हैं तो बाहर के राज्यों से सरकार ने बात की, नोडल अधिकारी नियुक्त किए और उन राज्यों की सीमा तक या उन राज्यों ने जहां तक भी हमें अलाउड किया वहां तक हम उनके लोगों को छोड़ने गए।
जी। जी। जी।
मुझे याद है कि जैसलमेर में लगभग पच्चीस हज़ार लोग मध्य प्रदेश के रहते हैं जो विभिन्न सोलर और जो विंड मिल्स हैं उनमें काम करते हैं और खेतों में काम करते हैं। इस तरह के मज़दूरों को हमने तीन दिन के अंदर भारी संख्या में बसें लगा के भेजा।
ठीक है। जी।
तो रोडवेज ने लगभग पाँच लाख से ज़्यादा मजदूरों की इस काम में मदद की और इसका फ़ायदा ये रहा कि कहीं भी आपने देखा होगा कि ये नहीं पता लगा कि बहुत भारी संख्या में मजदूर स्टक हो गए हैं और इस वजह से दिक्कत आई है।
जी। जी।
जो खबर सुबह एक बार आई, दोपहर तक हम लोगों ने उसको तुरंत कॉग्निजेंस में लिया और लोगों को बस लगा के और निःशुल्क यात्रा।
जी। जी। जी।
सबसे बड़ी बात जो मैं यहाँ मेंशन करना चाहूँगा कि राजस्थान वो राज्य था जहाँ पर राज्य सरकार ने तुरंत ये कहा कि अब लोगों की माली हालत ज़्यादा अच्छी नहीं है इस समय और आने वाला समय उनका थोड़ा और ख़राब होगा, तो निःशुल्क यात्रा उनको मिलनी चाहिए।
जी। जी। जी, बिल्कुल। जी। जी।
तो हमने लोगों को सड़क से लिया, कैंप से लिया, जहाँ कहीं भी हमें वो मिले वहाँ से लिया, जिला प्रशासन के पास से लिया और उनको उनके राज्यों तक पहुँचाया।
जी। जी। जी।
और दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों को हमारे राजस्थान के बॉर्डर से लिया। बल्कि कई बार तो हमने जम्मू कश्मीर, मुंबई, गुंटूर, बिहार में अपनी खाली बसें भेज के वहाँ पर हमारे जो मजदूर फंसे हुए थे उनको भी यहाँ तक बुलाया।
जी। जी। काफ़ी सराहनीय काम कहेंगे इसके अंदर।
तो जी, तो काफ़ी अच्छा काम राज्य सरकार की मदद से रोडवेज ने किया।
जी। जी। खाद्य विभाग में रहते हुए आपके लिए कितनी बड़ी चुनौती है ये शुद्ध के लिए युद्ध जो अभियान चलाया जाता है, इसके बारे में बताएं हमें।
जी जी, तो नॉर्मली खाद्य विभाग के साथ ही उपभोक्ता मामले एक चीज़ और जुड़ी हुई है।
जी।
बहुत सारे लोग नॉर्मली ये मानते हैं कि हमारा काम केवल गेहूं पहुंचाना ही है, लेकिन शुद्ध के लिए युद्ध जो है वो राज्य सरकार का एक बड़ा ही महत्वाकांक्षी प्रयास था।
जी।
जो दिवाली से पहले शुरू किया गया था।
जी।
और इसमें ये कोशिश की गई थी कि इस समय में जो भी चीज़ें बिकें वो मार्केट में शुद्ध बिकें। और इस अभियान में मुख्य रूप से जो मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट के फूड सेफ्टी ऑफिसर्स होते हैं उनके साथ हमारे विभाग के जो मापतोल के जो इंस्पेक्टर्स हैं उनको अटैच किया जाता है।
जी। जी।
ये टीम संयुक्त रूप से जिला कलेक्टर के नेतृत्व में कार्रवाई करती है।
जी।
आपने देखा होगा कि आमतौर पर ये शिकायत आती है कि मिठाई के साथ डब्बे को तोल दिया जाता है या बाट की जगह पत्थरों का इस्तेमाल या दूसरे जो अनरिकॉग्नाइज्ड माप है उनका इस्तेमाल किया जाता है। तो हमारा विभाग मेडिकल डिपार्टमेंट के साथ संयुक्त रूप से फील्ड में जाता है और ये सारी कार्रवाई जो है करता है। और अभी राज्य सरकार ने घोषणा की है कि इस अभियान को कुछ दिनों तक सीमित नहीं रखा जाकर इसको लगातार चलाया जाए,
क्योंकि ज़्यादातर ये होता है त्योहारों के नज़दीक ये अभियान जोर पकड़ता है, लेकिन फिर उसके बाद इसके अंदर ढीले पड़ जाते हैं, इसके अंदर आगे उतनी त्वरित कार्रवाई नहीं होती। हाँ, ज़्यादातर दिवाली के टाइम हम सुनते हैं।
जी, जी। तो हम लोग लगातार इस कार्य को आगे जारी रखेंगे क्योंकि हमारे पास निरीक्षकों की संख्या काफ़ी कम रहती है, हमारे विभाग में काफ़ी वैकेंसीज हैं, तो उस संबंध में भी राज्य सरकार ने हमें आश्वासन दिया है कि वो हमारी मदद कर देंगे और आने वाले समय में इस पूरे विभाग को हम लोग अच्छे से पुनर्गठित करते हुए जो शुद्ध के लिए युद्ध है उसमें अपनी प्रभावी भूमिका निभाने का प्रयास करेंगे। जी
जी। इसके कितने सुखद नतीजे आपको लगता है कि आए हैं जिस इतना ये अभियान चलाया गया और जो इतना काम किया जा रहा है इसके ऊपर, कैसे लोगों को लाभ पहुंच रहा है?
आपने देखा होगा कि दिवाली से पंद्रह दिन पहले से अखबारों में इस तरह की खबरें आनी शुरू हो गई कि मसाले की फैक्ट्री पे छापा मारा गया तो तरह तरह की मिलावट मसालों में हो रही थी, मिठाई की दुकानों पर या पैकिंग करने वाली कंपनियों पर छापे मारे गए। एक स्टैंडर्ड पैकेज रूल है इंडिया में कि पैकेजिंग पे आप जो 90 ग्राम की चीज़, पचानवे ग्राम की चीज़ है, उनके ऊपर अपने नियम हैं, बेस्ट बिफोर लिखने के संबंध में रूल है, यूज़ बिफोर के संबंध में रूल है। तो ये सारी चीज़ों की कंप्लायंस कराते हैं तो धीरे धीरे मार्केट में एक कल्चर क्रिएट होने लगता है जो फाइनली कस्टमर को फ़ायदा करता है कि उसके साथ किसी तरह की चीटिंग ना हो।
जी, पहले मिठाइयों के ऊपर लिखा हुआ नहीं आता था बेस्ट बिफोर या एक्सपायरी डेट, हमेशा जो दुकान पे मिलती थी कुछ पता नहीं होता था उसके बारे में कि कब की बनी हुई है। तो ये काफ़ी अच्छी पहल है कि अब मिठाइयों के लिए भी लागू
तो ये सब प्रकार की चीज़ें पे लागू है क्योंकि राजस्थान में काफ़ी संख्या में बिस्किट्स और नमकीन वगैरह की पैकिंग होती है, तो मेरे ख्याल से इसकी काफ़ी अहमियत है।
जी बिल्कुल।
जी,
इसके अंदर आपके विभाग जो काम कर रहा है इसमें आगे चलकर हम देखें आम जनता से जुड़े हुए आपका क्या विज़न है आगे आने वाले समय के लिए?
देखिए, मेरा ये मानना है कि जो विश्व उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को आ रहा है, जी, हम चाह रहे हैं कि हम इस दिवस को एक बड़े रूप में मनाएं।
जी।
हमने उस दिन आम कंज्यूमर्स को अपने साथ जोड़ने के लिए एक वेबिनार, क्योंकि आजकल आपको पता ही है कि कोविड की वजह से फिजिकली लोग सेमिनार नहीं कर रहे, हम लोगों ने एक वेबिनार का आयोजन किया है और उस वेबिनार में हमने कुछ अच्छे स्पीकर जो राजस्थान के उपभोक्ता कानूनों के जानकार हैं उनको इन्वाइट किया है वो लोग वहाँ पर आकर, जैसे ई कॉमर्स, आजकल आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं।
जी। जी, जी। जी जी।
हमने वो लेक्चर रखा है कि ऑनलाइन शॉपिंग में किस प्रकार की धोखेबाजी हो जाए तो क्या रेमेडीज़ अवेलेबल हैं।
जी। जी।
इसके अलावा इन दिनों में लोगों ने अस्पताल की फैसिलिटीज़ का भरपूर इस्तेमाल किया है कोविड की वजह से, तो मेडिकल नेग्लिजेंसी या इससे रिलेटेड चीज़ों में आपके क्या अधिकार हैं, और जो नया उपभोक्ता कानून 2019 आया है उसके बारे में लोगों को जागरूक करना।
जी।
हम लोग ये चाहते हैं कि हमारा विभाग खाद्य और नागरिक आपूर्ति का काम तो बखूबी कर रहा है, लेकिन उपभोक्ता मामले के मामले में मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम और अच्छा कर सकते हैं।
जी।
और हमारी जो कंज्यूमर हेल्पलाइन है, जो हमारे व्हाट्सएप नंबर हैं, जो हमारी वेबसाइट्स हैं कि कहाँ कहाँ पर आप अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं, किस प्रकार से कंज्यूमर फॉर्म का इस्तेमाल किया जा सकता है।
जी।
हम एक सोशल मीडिया कैंपेन शुरू करना चाहते हैं, तो 24 दिसंबर हमने चुना है कि उस दिन से हम दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो और हमारे जो रिकॉग्नाइज्ड सोशल मीडिया चैनल्स हैं उन पर अच्छा प्रचार प्रसार शुरू करते हुए
जी, जी। उपभोक्ताओं के संरक्षण के लिए, उनके हितों का, जी हाँ,
उनको अच्छी टिप्स जी, उनको अच्छी टिप्स दें, आसान टिप्स दें, और शायद उपभोक्ताओं से जुड़ने के लिए आज सोशल मीडिया बहुत अच्छी चीज़ है, जी।
सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म
वो हम चाहते हैं कि आने वाले छः महीने में हम राजस्थान के उपभोक्ता मामले विभाग को भी क्रेडिबिलिटी प्रदान करें।
जी बिल्कुल। जी। अब हम कोविड की भी बात कर रहे थे, इस दौरान वैक्सीन भी अब उपलब्ध हो गई है। हमें हाल में पता भी चला है कि आपने एक लोगों को सकारात्मक संदेश देने के लिए इस वैक्सीन के ऊपर एक किताब भी लिखी है।
जी।
तो कुछ बताएं हमारे दर्शकों को
जी। एक्चुअली मैं तो मैनेजमेंट का स्टूडेंट रहा हूँ और 19 साल की नौकरी में काफ़ी कुछ हम लोगों ने महसूस किया है कि क्राइसिस आते रहते हैं।
जी। जी।
कई बार क्राइसिस मैन मेड होते हैं, कई बार जो क्राइसिस हैं वो नेचुरल होते हैं, और कोविड अपने आप में एक इस तरह का क्राइसिस था जिसने हम सबको बहुत अंदर तक अफेक्ट कर दिया है।
जी।
तो कोरोना वायरस से तो वो लोग अफेक्ट होते हैं जिनको कि इम्यूनिटी कमज़ोर होने से वो वायरस कहीं ना कहीं संक्रमित कर गया है।
जी।
लेकिन उसके बाद आसपास के जो लोग जिनको आज तक वायरस ने तो संक्रमित नहीं किया है, लेकिन हम लोग जो संक्रमण से बच गए हैं परंतु हमारे दिमागों पर संक्रमण हुआ है नेगेटिविटी का।
जी। जी जी।
क्योंकि वो वायरस तो लोगों को पॉजिटिव करता है और फिर उनका इलाज शुरू हो जाता है, लेकिन पॉजिटिव वायरस आसपास के लोगों को नेगेटिव वायरस दे रहा था।
जी, बिल्कुल। जी।
तो हम लोगों ने प्रयास किया है कि एक छोटी सी किताब के जरिए जिसमें 50 कहानियों का इस्तेमाल करते हुए 50 चैप्टर डालते हुए कुछ वैक्सीन 50 उसको नाम इसीलिए दिया है जिसका बायोलॉजिकल वैक्सीन से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये दिमाग की नेगेटिविटी को हटाने के लिए लोगों का प्रयास करती है, मदद करती है। तो हमारे आसपास बहुत सारी कहानियाँ बिखरी रहती हैं, उन कहानियों को संजोकर उनको कोविड के रेफरेंस में इस्तेमाल करके क्राइसिस के समय में अपना संतुलन बनाए रखने का मैसेज दिया गया है।
बिल्कुल हमारी बहुत शुभकामनाएं हैं आपकी इस किताब के लिए कि लोगों को सच में इसका फ़ायदा पहुंचे।
जी।
और मैं चलते चलते थोड़ा सा ही वक्त बचा है हमारे पास, मैं एक बार फिर से इस पे आना चाहूँगी कि खाद्य विभाग द्वारा उपभोक्ताओं के हित और उनके संरक्षण के लिए कि किस तरह उनमें जागरूकता लाई जाए और उपभोक्ता अपने हर उसके हितों के लिए जो है वो जागरूक हो, उसके लिए आपका विभाग क्या कर रहा है?
जी, मैं वही कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो उपभोक्ता दिवस है उस दिन से हम लोगों को यह लगता है कि हम जनता के साथ जुड़ने के लिए सभी प्रकार के प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करेंगे।
चाहे वो व्हाट्सएप नंबर के थ्रू शिकायत लेना हो, चाहे वो हेल्पलाइन का प्रचार प्रसार करना हो, चाहे वो सोशल मीडिया पे for example do you know एक फीचर होगा जिसमें हर रोज़ एक उपभोक्ता कानून की बात को सिंपल तरीके से बताया जाएगा।
जी। जी। जी।
जो अच्छे डिसीजन हुए हैं इंडिया में या राजस्थान में उपभोक्ता कोर्ट्स के द्वारा, हम वो निर्णयों की जो समरी है वो भी लोगों के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि कोई ना कोई निर्णय की समरी आपको कहीं काम आ सकती है कि टीवी खराब निकला तो किसी आदमी ने क्या केस किया और कोर्ट ने उसमें क्या निर्णय किया, आपने किसी ट्रैवल एजेंसी के थ्रू कोई टूर बुक किया और सामने वाला होटल ख़राब निकल गया या था ही नहीं, तो आपको क्या करना चाहिए।
जी, जी। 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 जी, जी, जी। जी। जी, जी।
तो हम प्रयास करेंगे कि उपभोक्ता कानूनों को ईजी वर्ड्स में ट्रांसलेट करते हुए लोगों तक उसकी पहुंच को बनाएं। जी।
जी बिल्कुल। इसमें जब किसी की शिकायत होती है तो क्या इसके लिए कोई पोर्टल बनाया गया है कि जहाँ पर जो उपभोक्ता है वो अपनी शिकायत दर्ज करा सके और उसको पूरी ये उम्मीद हो कि उसको न्याय मिलेगा इसके लिए? क्योंकि जनरली होता है शिकायत भी दर्ज हो जाती है लेकिन प्रक्रिया इतनी लंबी चला देते हैं कि न्याय मिलने में बहुत देर हो जाती है और फिर वही होता है कि justice delayed is justice denied वाली चीज़ आ जाती है।
जी। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
जी।
आ, लेकिन उपभोक्ता कोर्ट्स ज़्यादा लंबा समय नहीं लेती हैं।
जी।
नॉर्मली लोगों को ऐसा इंप्रेशन रहता है कि समय लग जाता होगा। अभी कोविड की वजह से तो छः आठ महीने तो नेचुरली हर चीज़ अफेक्टेड थी, लेकिन उसके बावजूद राजस्थान के कंज्यूमर फोरम्स ने काफ़ी केस संख्या में केसों का डिस्पोजल किया है।
जी। जी, जी। जी।
ये जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ।
जी।
और नीचे जो नंबर आ रहे हैं स्क्रीन पे, इन नंबरों पर आप हमारे जो नंबर हैं, जो हमारे हेल्पलाइन नंबर है, उन पर संपर्क कर लीजिए।
जी। जी। जी।
और हमारा व्हाट्सएप नंबर भी है और consumer advice dot in, consumer advice dot in करके हमारी वेबसाइट है।
जी। जी।
तो ये तीन तरीके तो मैं आपको तुरंत बता रहा हूँ।
जी।
उसके अलावा हमारा एक वेब, जो फेसबुक पेज है वो 24 दिसंबर को हम लोग इनॉग्रेट करेंगे।
जी। ओके।
आप उसके इनबॉक्स में भी अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं, लेकिन नॉर्मली जर्नलिस्टिक बातें करने से फ़ायदा नहीं होगा, मैं यही कहना चाहूँगा।
जी। जी, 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 जी।
अगर आप अपनी समस्या बिल के साथ, तथ्य के साथ एग्जैक्टली हमें बताएंगे तो हम एग्जैक्ट टाइप का ही डिस्पोजल करने का प्रयास करेंगे।
जी। जी। जी, मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को जो व्हाट्सएप नंबर है शिकायत दर्ज कराने का, एक बार आप बोल देंगे स्क्रीन पे तो हो सकता है उनको लाभ मिलेगा इस बारे में।
वो मैंने नीचे इसलिए बोला है कि मैं वो पता करके दे दूँगा।
ओके, चलिए ठीक है, हम उसको डिस्प्ले कर देंगे बाद में।
जी जी
जी बिल्कुल। उपभोग, आपको क्या लगता है जितनी आप लोग कार्रवाई कर रहे हैं, जितना प्रयास कर रहे हैं जागरूकता लाने का, क्या सच में उपभोक्ताओं को इसका फ़ायदा मिल रहा है? पहले से ज़्यादा शिकायतें आ रही हैं, या अगर कोई सर्वे किया गया हो जिससे पता चला कि इतनी शिकायतें दर्ज हुई और इतनों का निवारण हुआ और उपभोक्ता कितना सेटिस्फाइड हुआ है इससे, ऐसा भी कोई अपने पास आंकड़े हैं इस तरह के?
जी देखिए, वो हेल्पलाइन पिछले दो तीन साल से लगातार काम कर रही है और उसमें आने वाली शिकायतों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है।
जी। जी।
लेकिन डेफिनेटली मैं ये कहूँगा कि अभी और बहुत ज़्यादा स्कोप है और वो स्कोप तब हम लोग अचीव कर पाएंगे जब हम लोगों को ये बता पाएंगे कि हमारे नंबर्स ये हैं और हेल्पलाइन पर बैठने वाले आदमी की आवाज़ सुनकर सामने वाले को लगे कि वाकई में ये मेरा डिस्पोजल करेगा और हम उसे वापस कांटेक्ट करके बता सके कि हमने आपकी शिकायत के ऊपर ये कार्रवाई की है।
जी। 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 जी।
इस प्रकार का पब्लिक फेस या रिस्पॉन्सिव फेस हम बनाएंगे, यही हम लोग कोशिश करने वाले हैं।
जी। जी बिल्कुल।
जी।
वन नेशन वन राशन कार्ड जो ये योजना है इसके अंदर लागू किया जाएगा, लोगों तक पहुंच भी रही है, तो इसके अंदर भी जाहिर है कुछ ना कुछ शिकायतें या कुछ गड़बड़ियां, किसी तरह का भ्रष्टाचार कहीं ना कहीं होता ही है, तो इसके निवारण के लिए आपके विभाग ने क्या प्रयास किए हैं, क्या नवाचार किए?
देखिए, जो ये हमारी हेल्पलाइन है उपभोक्ता हेल्पलाइन, इस पर हम लोग फूड और राशन संबंधी शिकायतें भी लेते हैं और इस पर काफ़ी संख्या में पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम संबंधी शिकायतें आती रहती हैं, काफ़ी संख्या में वो शिकायतें दर्ज की गई हैं और वो शिकायतें उपभोक्ता मामले सेल से हमारे फूड से रिलेटेड ऑफिसर्स के पास, हमारे जिलों में जो जिला रसद अधिकारी हैं उनके पास भेज दी जाती है।
जी।
वो लोग इन शिकायतों का डिस्पोजल करते हैं और उन डिस्पोजल के बाद हम उस व्यक्ति को बता देते हैं कि आपने ये शिकायत की थी। जैसे कि हमें किस प्रकार की शिकायतें इसमें मिलती हैं कि आ, ये फैमिली पात्र नहीं है लेकिन फिर भी इसका नाम आ गया है, ये गेहूं उठा रहा है। हमें इतनी सेंसेशनल शिकायतें भी मिलती हैं कि डीलर जो है वो काफ़ी सक्षम है लेकिन डीलर ने अपने खुद के परिवार के नाम भी इसमें शामिल करके और काफ़ी गेहूं उठा लिया है, तो इस प्रकार के डीलर के खिलाफ काफ़ी सख्त कार्रवाई भी की गई है पिछले दिनों में। इसी तरह से कई लोगों ने बहुत अति करते हुए यानी कि अपने परिवार में इस प्रकार के लोगों के नाम जोड़ने का प्रयास किया जो कि किसी भी तरह से इसके लिए पात्र नहीं थे। तो तमाम तरह की शिकायतें डीलर द्वारा भी इस तरह की शिकायतें, कम तोलने की शिकायतें तो आती हैं, तो इस पर कार्रवाई की जाती है।
जी, जो खाद्यान्न जो है ये वितरित किए वितरित किए जाते हैं राशन कार्ड सेंटर्स जो है उनके थ्रू, इनकी क्वालिटी को ध्यान में रखने के लिए क्या किया जाता है कि कितने ये प्योर, इनकी प्योरिटी, इनकी एक्सपायरी डेट, इन सब चीज़ों के लिए भी कितने कड़े नियम और प्रावधान हैं?
देखिए, यहाँ पर मैं ये
पहुँच तो जाते हैं पर जनरली लोगों को शिकायत आती है कि खराब सामान था, आउटडेटेड था, एक्सपायर्ड था, तो इसके लिए कोई प्रावधान है इसकी क्वालिटी चेक के ऊपर?
नहीं, मैं आपको वही बता रहा हूँ। देखिए, आपको ये सिस्टम देखना पड़ेगा कि ये कैसे काम करता है।
जी।
हर हर महीने हमें एलोकेशन आता है कि पूरे राजस्थान में 2.33 लाख मीट्रिक टन गेहूं बटनी है हमारे उपभोक्ताओं के बीच में।
जी जी
अब वो 2.33 लाख गेहूं टन जो गेहूं है वो हमें एफसीआई के गोदाम से उठानी है। तो एफसीआई द्वारा बहुत अच्छे तरीके से संग्रहण अगर किया गया है तो डेफिनेटली मान लीजिए अभी मई में फसलें उन्होंने भरी हैं और हम लोग उन तक पहुंच के वो फसल प्राप्त करते हैं। हमारा जो कॉरपोरेशन बना हुआ है खाद्य कॉरपोरेशन राजस्थान का, वो इस काम को बखूबी करता है। वो उन गेहूं को लेता है, उसको डीलर तक पहुंचाता है, डीलर गेहूं की क्वालिटी चेक करता है, अगर अच्छी गेहूं नहीं आती है तो डीएसओ को या राज्य सरकार के खाद्य विभाग को बताता है। तो मेरा मानना है चूंकि हर महीने एलोकेशन होके हर महीने फ्रेश गेहूं आता है और वो हर महीने बढ़ता है और बहुत लंबा कोई स्टोरेज ऐसी जगह नहीं हो रहा है जहाँ पे चीज़ें खराब हो सकती हैं, तो प्राय इस प्रकार की समस्याएँ आनी बंद हो गई हैं। और इस प्रकार की समस्या कई बार गेहूं में नहीं बल्कि चीनी या दूसरी चीज़ों में आती है, तो उस समय कार्रवाई की जाती है कि भाई ये सब चीज़ें नहीं हो। तो I think ये सिस्टम अब काफ़ी परफेक्शन पे है और अगर कोई पर्टिकुलर शिकायत आती है तो उसके ऊपर डेफिनेटली विभाग नज़र रखता है।
जी। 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 और ये one ration card one nation जो है योजना है, इसकी जागरूकता के लिए किस स्तर तक अभियान चलाया जा रहा है ताकि आम लोग, बहुत से लोग हैं जिनको अभी तक भी नहीं पता है इस योजना के बारे में, इसके लिए कोई विशेष अभियान, कोई खास चीज़ की जा रही है?
देखिए जब लोग गेहूं लेने के लिए आते हैं, क्योंकि ये बेसिकली एनएफएसए परिवारों को आधार सीडिंग से जोड़ने का कार्यक्रम है, तो जब ये लोग नवंबर में पहले गेहूं लेने आए थे, क्योंकि हमने एक नवंबर के बाद इसको जोर से लागू किया है फिर से, तो नवंबर में जब वो गेहूं लेने आए उनको तब मैसेज किया गया।
जी। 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 जी, जी। जी।
उसके बाद जब वो लोग दिसंबर का गेहूं लेने आए उनको फिर भी मैसेज किया गया।
जी।
और अब आलम यह है कि काफ़ी संख्या में लोगों ने बढ़ चढ़ के अपने आधार कार्ड बनवाने भी शुरू किए हैं। तो जिन लोगों के आधार कार्ड नहीं बने थे उन्होंने अपने आधार बनवा लिए हैं, जिसकी रसीद उन्होंने हमें दिखाई है।
जी, जी। जी।
तो क्योंकि तीस दिन से साठ दिन के बीच में उनके आधार उनको मिल जाएंगे, तो definitely we will cover up, तो वो भी आ जाएंगे।
जी। जी बिल्कुल। नवीन जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी हमारे दर्शकों को।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
मेरे को लगता है कि ज़रूर से हमारे दर्शकों को इसका फ़ायदा ज़रूर होगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस योजना के साथ जुड़ेंगे और उनको लाभ मिलेगा। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में आने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you.
नमस्कार।